सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहोतास नीमी है और अब सभी का सवागत हमारी यूटूब चैनल नीमीजी नेटकर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं नवी करणिया उर्जास्तरोत यानि की रिनेवल एनेर्जी सोर्सिज के बारे में दोस्तो इसके बारे में हमने एक सुभे वीडियो बनाई थी उसके अंदर आपको बताया था कि इसमें से कितने कोश्चन आज तक आए है और किस तरह से इसमें से कोश्चन पूछे जाते हैं ज्यादातर जो question होते हैं दोस्तों वो target ways होते हैं कि भारत ने 2030 तक कितना target रखा है bio gas से कितना target रखा है hydro power से कितना target रखा है तो इन सभी के बारे में हमें पता होना जरूरी है तो इस video में दोस्तों हम renewable energy के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जानने वाले हैं तो दोस्तों इस video का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों क्या आप के साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप UGC net exam में पांच या दस नमबर से रह गए हो और दोस्तों क्या आप चाहते कि अब की बार भी दुवारा फिर से आप 5 या 10 नमबर से फेल हो जाए net या जयारफ लेने में दोस्तों आप ये ऐसा बिल्कुल कभी भी नहीं चाहेंगे हमने अलग करके हैं इस तरीके से 10 की 10 यूनिट के हमने टॉपिक अलग कर रखे हैं दोस्तों उनको देख के आप बहुती अच्छे से अपनी स्टडी कर सकते हैं इसके साथ हम आपको ठीकल नोट्स और वीडियो देखते हैं उनसे आपका पूरा का पूरा कॉन सैक्ट क्लिय आपको पूरी जानकारी देंगे कि इस क्रेश कोर्स के अंदर क्या कि आपको सुविधाय मिलने वाली है यह को से स्टार्ट होने वाला है इसका रजिस्ट्रेशन दोस्तों अभी से सुरू हो गया आप हमें जल्द से जल्द मैसेज किजिए इसके उपर और हम आपको पूरा होना चाहिए कि रिनेवल एनरजी क्या होती है देखिए जो अरजा के ऐसे स्तरोध जो एक वार यूज करने के बाद दोबारा इस्तवाल करने के लायक हो उन्हें हम क्या कहते हैं अब देखिए कुछ हम एग्जामपल लेके चलते हैं जिससे आपको बिल्कुल असानी से हवा से हम बिजली बनाते हैं तो वो भी जल्दी शेक खतम होती और उसके बाद जैसे कि हमारे पास बाइओमासिए बाइयो मास जैसे कि गोबर गैच्स प्लांट की बात बगरा की जाती तो उनसे भी एनरजी परडूज की जाती है और उसके विपरी तगर हम बात करें नॉ सकते हैं लेकिन एक बार पेटरोल को यूज करने के बाद हम उसे दोवारा यूज नहीं कर सकते और आपने सुना भी होगा कि पेटरोल जो हो धीरे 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 खतम होता हुआ जा रहा है अब हम इसमें ये देखते दोस्तों हमारे एक्जाम के पाइंट ओफ व्यू से क्या इंपोर्टन्ट चीजे है अब देखिए जो नवी करने उर्जा स्तरोत का जो उर्जा मंतराले बनाया गया है उसके आंकडों के मताबिक भारत के अंदर कुल अक्षे उर्जा उतपादन कितना है आठ लाख च्यानवे हजार छेस्सोदो मेगा व पादन किया जाता है इलेक्टरीसीटी का वो भारत का सबसे पहले नवर पर रज्य आता है तो उसके बाद पर दूसरे नंवर पर आता है वो अदोस्तों जम्मू एंड कस्मीन और तीसरे नंबर पर महाराश्वार का स्थान आता है जो रिलेवल एनरजी परड़ीज करता है और इसके बाद जैसे और भी काफी सारी जानकर है हमने यहाँ पे दिए आप ये सभी की सभी पढ़ लेना एक बार और इसके बाद जैसे कुछ और महत्वपूर्ण तथे हैं वो हम देख लेते हैं जैसे नमबर दो पर इन्होंने दिया है कुल स्थापित पाउन उर्जा समता के मामले में भारत दुनिया में चोथे स्थान पर आता है यानि कि पाउन चक्की वगरा से यानि कि पाउन से जोवी उलेक्रिसिटी प्रडियूज की जाती है वो भारत का चोथा स्थान आता है पूरी दुनिया के अंदर ये कोशन भी आ सकता है दोस्तों और उसके बाद में जैसे हम बात करें कि option no.4 इन्हों ने दिया है वर्तमान में भारत के पास नवी करने स्त्रोतों से अठावन पॉइंट तीस मेगावाट उर्जा उत्पाधन की अक्षमता है अब देखिए भारत में जो भी हमारे पास नवी करने उर्जा स्त्रोत है वो जो जितनी भी total energy हम produce करते है चाहिए वो renewable energy sources हो या non renewable energy sources हो उसमें कितना भाग है दोस्तों अठावन पॉइंट तीस मेगावाट है और अगर इसे percentage की बात करें तो दोस्तों 18.5% इसका हिस्सा है वो किसका है दोस्तों नवी करने उर्जा स्त्रोतों से हम 18.5% electricity या energy अपनी produce करते हैं उसके बाद में दोस्तों जैसे की पांच पे भारत की कुल सोर उर्जा उत्पादन अक्षमता 2030 तक सोर शमता का 8% होने की उमीद है और उसके बाद में एक और जो चीज हमारे लिए important है दोस्तों निसकर्ष में यह कहा जा सकता है कि भारत सिग प्रिही अक्षे उर्जा के अक्षेतर में दुनिया में एक उतकर्ष्ट स्थान हासिल कर लेगा और इसके उपर दोस्तों नई दिली के अंदर एक जो समेलन है उसका आयोजन हुआ था अंतराश्ट्रियस और ऐलाइंस से सिखर समेलन हुआ था तो इसमें यह कोशन आ सकता ह दोस्तों आप यहां पर पढ़ लेना बिलकुल असानी से आपको पूरी चीज समझ में आ जाएगी और यही चीज हमने दोस्तों यहां पर इंगलिस में भी दियो है दोस्तों अगर आप इंगलिस में पढ़ना चाहे तो इंगलिस में भी इसको पढ़ सकते हैं और उसके बा भारत की कुल विजली उत्पादन यानि कि जो इलेक्टरिसिटी परडिूज करते है भारत के अंदर टोटल उसका मिसरन क्या है वो इन्होंने बताया था कि अक्षे उर्जा यानिकी रेनेवल अनेर्जी का जो हिस्सा है वो कितना है 35% कोईले का कितना है 55% परमानू उर्जा स हम इलेक्टरिसिटी अभी 2% बना रहे हैं और छोटे हाइडर और अन्य स्तरोतों से 8% इलेक्टरिसिटी परड्यूज की जाती है तो दोस्तों ये भी हमें पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है इसमें से कोशन आ सकता है और और इसके अंदर जैसे कि हम बात करें यहां पर एक और हाँ ये जो कोशन है दोस्तों ये कोशन आया था हमारे पहले एक्जाम में आ चुका है इन्होंने पूछा हुआ था कि 2027 तक नवी करनी अरजास्तरोतों से विजली की कुल अक्षमता कितनी है वो इन्होंने पूछी हुई थी तो इसका अंसर 57 परतिसत था तो ये च और 72 गिगावाट पन विजली से है और 15 गिगावाट दोस्तों परमानू उर्जा से है और अन्य स्तरोतों से कितना है दोस्तों 100 मेगावाट इन्होंने दिया हुआ है तो दोस्तों ये आप थोड़ा ध्यान में दे लेना क्योंकि इस में से कोशन आने की पूरी-पूरी आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे इसके अंदर और क्या चीज़े है देश की कुल बिजली उत्पादन शम्ता में अक्षे उर्जा का हिस्सा 2022 तक बढ़ कर 18% तक पहुंच जाएगा और अभी कितना दोस्तों ये 7.8% तक है और आगे देखिए दोस्तों अक्टूबर 2019 त लक्षे रखा गया है तो दोस्तों ये चीज़ हमें ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है पहले जो ये लक्षे था दोस्तों वो था साधे 300 गीगा वोट था और अब कितना हो गया है साधे 400 गीगा वोट हो गया ये हमें चीज़ ध्यान में रखना जरूरी है और उसक 155 गीगावाट उर्जा उत्पादन का लक्षे निर्धारित किया है ये कोशन दोस्तों पहले आ चुका है कि 2022 तक कितना लक्षे निर्धारित किया गया है दोस्तों तो इस कांसर है 155 गीगावाट निर्धारित किया गया है और उसके बाद दोस्तों जो 155 है वो डिवाइड क इसके अंदर किया गया वो हम देख लेते हैं इसके अंतर गत 60 गिगावाट पवन उर्जा से 100 गिगावाट सोर उर्जा से 10 गिगावाट वायो उर्जा से और 5 गिगावाट छोटे जल विद्यूत उर्जा सेंत्रों का निर्धारित किया गया है और यहां पे जैसे हमने इंग बार कह रहा हूँ कि ये जो पॉइंट है दोस्तों ये पॉइंट आप अच्छे से कर लेना क्यूंकि इस में से अभी तक तीन से चार बार कोशन आ चुका है और आगे भी इन इसमें से कोशन आने की संभावना है दोस्तों और भी यहां पे कई चीज़ें दिवाई हैं आप य यहां पर देखे दोस्तों यहां पर हमने एक चार्ट भी बनाया हुआ यह आप चार्ट देखना चाहिए तो यह भी देख सकते है कि विंड पावर जो है उससे कितनी एनरजी परड्यूज होती है गया मेगा वॉट के अंदर यह हमने बात की थी कि 60 मेगा वॉट परड्यूज होती है solar power से 100 मेगावोट की हम ने बात की थी और दोस्तों एक जो कोश्चन इसमें से ये बन सकता है दोस्तों कि जो हमारे renewable energy sources है उनको करववाइस हम ही लगाना है यानि सबसे पहरे आएगा दोस्तों हमारा solar energy आएगा और फिर आएगा हमारे पास wind power आएगा और फिर आएगा हमारे पास बायो मास आएगा और फिर आएगा ये साइद समाल हाइडरो पावर आएगा तो ये चीज़ें आप देख लेना दोस्तों किसकी जो अक्षमता ज्यादा निर्धारत की गई जैसे ये देखे ये मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पर इसमें देख लेना दोस्तों इसमें से मैं बार बार कह रहा हूं कि तीन से चार बार कोशन आ चुके हैं और एक कोशन इसमें से ये भी आया था कि जो नवी करने उर्जस्तर होता उनको करम वाइज लगाई ये सब से जी ज़्यादा जो target demonstrates किど फिर किसका फिर किसका ठीक है तो ये दोस्तों ये काफी इंपोर्टन चीज़ है और दोस्तों अगर आप कोई PDF नोट्स चाहिए तो आप हमारा Paid Group जोईन कर सकते हैं उसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के PDF Study नोट्स देते हैं पलस में हम आपको 2012 से लेके 2019 तक Old Paper Question देते हैं और उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि सभी Sources की मिला के चले यानि कि वो Renewal हो चाहिए Non Renewal हो तो उनसे कितनी Energy Produce होती है तो वो भी यहाँ पे दी गई है जैसे कि कोईले से कितना है 44% है और Large Hydro से है 12% है Gains से कितनी होती है 6.90 होती है तो यह चीज़े भी आप ध्यान में दे लिना दोस्तों तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसी वीडियो को लाइक कीजिए केवेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके